जय श्री कृष्णा दोस्तों, आज हम बनाएँगे कुछ अलग और कुछ इंटरेस्टिंग सा बनाएँगे। आलू टिक्की बर्गर। स्नैक्स में अगर आप यूनिक और इंटरेस्टिंग बनाना चाहते हैं या फिर घर पे किटी पार्टी हो या मेहमान आने वाले हो तो आप अगर कुछ डिफरेंट खिलाना चाहते हैं तो ये वाला आलू बर्गर ज़रूर बनाइए। अक्सर क्या होता है ना, जब हमें घर पे कुछ बनाना होता है तो हम आलू के पकौड़े, आलू के कटलेट या फिर आलू के कुछ भी, यही सब कुछ ना कुछ बनाते रहते हैं। लेकिन क्या होता है ना, एक ही चीज़ खा खा के हम लोग बोर हो जाते हैं तो चलिए कुछ अलग खाते हैं और अलग बनाते हैं। आलू टिक्की बर्गर फटाफट से बनकर तैयार हो जाने वाला ये स्नैक्स है और बहुत ही सबको पसंद आने वाला है। आप इसे एक बार बना लेंगे तो बार बार इसे बनाकर खाना पसंद करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आलू टिक्की बर्गर बनाना। तो सबसे पहले हम आलू बॉईल किया हुआ लिए हैं। तो हम 10 आलू लिए थे मीडियम साइज़ के, उसे अच्छे से बॉईल करके और अच्छे से स्मैश कर लिए हैं। ध्यान रहे आलू को हमें अच्छे से स्मैश करना है ताकि इसमें कोई भी टुकड़ा ना रहे और अच्छे से स्मैश हो जाए। तो इसे हम अच्छे से पहले से स्मैश करके रख लिए थे और एकदम से ठंडा कर लिए हैं। अब हम इसमें कुछ मसाला डालेंगे। तो मसाला में हम आधी चम्मच चिली फ्लेक्स डाल रहे हैं। चिली फ्लेक्स आप अपने अनुसार कम ज़्यादा रखिए। आधी चम्मच कूटा हुआ काली मिर्च डाल ले रहे हैं। आधी चम्मच हम इसमें हल्दी डाल ले रहे हैं और आधी चम्मच हम इसमें भुना हुआ जीरा पाउडर डाल लिए हैं और आधी चम्मच हम इसमें चाट मसाला डाल लेंगे। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आने वाला है। और साथ में हम एक चम्मच भर के डाल रहे हैं बारीक कट चॉप किया हुआ धनिया। और साथ में हम दो हरी मिर्च बारीक चॉप किया हुआ डाल ले रहे हैं और साथ में हम स्वाद अनुसार नमक डाल ले रहे हैं। अब हम इसमें डालेंगे ब्रेड क्रम्स। मैं चार ब्रेड ली थी, उसे ब्रेड क्रम्स बना ली हूँ। ताज़े फ्रेश ब्रेड से मैं ब्रेड क्रम्स को बनाई हूँ और फिर हम इसमें डाल ले रही हूँ। और सारे सामग्री को हम अच्छे से आलू में डाल लिए हैं और अच्छे से हम इसे स्मैश करेंगे और हम सारे सामग्री को अच्छे से मिक्स करेंगे। ब्रेड क्रम्स डालने से आलू का जो भी मॉइस्चर रहता है वो सूख जाता है और अच्छे से हमारा ये मिक्सचर तैयार होता है। तो ये आलू का मिक्सचर इस तरह से बनाइए, बहुत ही मज़ेदार ये बनकर तैयार होता है। तो इस तरह से हम ब्रेड क्रम्स डाल लिए हैं और अच्छे से मिक्स कर रहे हैं। तो हम आलू और ब्रेड क्रम्स और सारे मसाले को अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। एकदम देखिए कितने परफेक्ट तरीके से स्मैश हो चुका है। अब हम फटाफट से बर्गर बनाएँगे। तो बर्गर बनाने के लिए मैं ली हूँ एक बारीक कटा हुआ स्लाइस पीसेस में टमाटर और एक मैं मीडियम साइज़ का प्याज कट कर ली हूँ। ध्यान रहे, हमें प्याज को बड़ा साइज़ में नहीं लेना है, मीडियम साइज़ के प्याज को हम इस तरह से स्लाइस में कट कर लेंगे जैसे बर्गर में रहता है। और साथ में मैं पनीर को कट कर ली हूँ। तो इस तरह से क्यूब में हम पनीर को कट करेंगे छोटे छोटे क्यूब में। ये देखिए इस तरह से कट करना है क्योंकि हमें बर्गर में इसे कवर करना है, इसलिए छोटे छोटे पीसेस में हमें कट करना है। और साथ में मैं ले ली हूँ एक चम्मच टमाटो केचप। अब हम फटाफट से बर्गर को बना लेंगे। तो बर्गर बनाने के लिए हम थोड़ा थोड़ा आलू का पोर्शन लेंगे और गोल गोल हम बनाएँगे टिक्की जैसा। तो हमें नींबू के आकार में आलू को ले लेंगे और इसे हम गोल गोल घुमाते हुए और चिपटा कर लेंगे। तो इस तरह से हम गोल एकदम से बना लिए हैं और फिर हम इसे हाथ से ही चिपटा कर ले रहे हैं। तो इस तरह से एक शेप में हम टिक्की के शेप में बनाएँगे। तो इस तरह से टिक्की के शेप में हम आलू को बना लिए हैं। ये देखिए कितने परफेक्ट तरीके से बन चुका है।
अब हम फटाफट से बर्गर को बनाएँगे। तो इस तरह से अब हम इस पर टमाटो केचप को लगा ले रहे हैं। तो टमाटो केचप ऑप्शनल है, आप लगा भी सकते हैं, नहीं भी लगा सकते हैं, लेकिन लगाने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और फिर हम टिक्की के ऊपर टमाटो का स्लाइस डाल देंगे और फिर हम प्याज कटा हुआ इस तरह से डाल लेंगे। अगर आपके पास खीरा है तो ज़रूर डालिए, मेरे किचन में अभी खीरा नहीं है तो मैं उसे नहीं डाल रही हूँ। और साथ में हम इसमें एक पनीर का क्यूब डाल ले रही हूँ और मैं दो चीज़ का क्यूब ली हूँ तो इसे भी मैं पीसेस में कट कर लूँगी। तो दो क्यूब से मैं बना रही हूँ, चार बर्गर बनाऊँगी तो मैं दो क्यूब्स ली हूँ तो बीच में से इस तरह से हम कट कर लेंगे और फिर हम चीज़ को डालेंगे। अगर चीज़ का सीड्स है तो आप उसे भी कट करके डाल सकते हैं। तो इस तरह से मैं क्यूब को कट कर ली हूँ। आप चाहे तो ग्रेट करके भी डाल सकते हैं, लेकिन इस तरह से कट करके डालने से बर्गर एकदम अच्छे तरीके से बनकर तैयार होता है। तो इस तरह से हम बर्गर को अच्छे से सजा लिए हैं। और फिर हम एक आलू का टिक्की बनाएँगे। तो इस तरह से थोड़ा सा आलू का पोर्शन ली हूँ और उसे मैं चिपटा कर ली हूँ और ऊपर से हम इसे कवर कर देंगे और एकदम से बर्गर का शेप में इसे बना लेंगे। तो इस तरह से ऊपर से अच्छे से हमें कवर करना रहता है ताकि हमारा ये खुले नहीं बर्गर और अच्छे से ये बनकर तैयार हो। और हमारा आलू टिक्की बर्गर बनकर इसी तरह से हम एक एक करके तैयार करेंगे। बहुत ही बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है। आप इसे एक बार ट्राई कीजिएगा। अगर आप एक से एक बार बना लेंगे तो बार बार बनाना पसंद करेंगे। और ये देखिए, अच्छे से हम एकदम से बर्गर के शेप में इसे बना लिए हैं और थोड़ा थोड़ा हम इसको गोल गोल घुमाते हुए अच्छे से शेप कर ले रही हूँ। एकदम से चिकना बर्गर की तरह इसे मैं बना ली हूँ। ये देखिए कितने परफेक्ट तरीके से बनकर तैयार हो गया है मेरा एक बर्गर। तो मैं आपको एक और बना के दिखा दे रही हूँ। तो मैं इसे एक प्लेट में साइड में रखते जा रही हूँ और फिर हम एक बर्गर बनाएँगे। तो मैं चीज़ को एक बार और कट कर ले रही हूँ ताकि हमारे सारे बर्गर में बन जाए अच्छे तरीके से। तो फिर मैं थोड़ा थोड़ा आलू का पोर्शन लूँगी और उसे टिक्की के आकार में बना लेंगे। पहले गोल बनाएँगे अच्छे से चिकने करके और फिर हम उसे टिक्की के आकार में बनाएँगे। तो इस तरह से हम चिपटा टिक्की के आकार में बना लेंगे और एकदम अच्छे तरीके से इसको हम सेट कर लेंगे। तो मैं चप्पर बोर्ड पे इस पर रख के बना रही हूँ। आप चाहे तो ट्रे प्लेट पर भी रख के आप बना सकते हैं आसानी से। और इस तरह से थोड़ा थोड़ा हम टमाटो केचप इस पर लगा ले रहे हैं। और फिर हम टीके के ऊपर डालेंगे टमाटर का स्लाइस कटा हुआ और प्याज का कटा हुआ स्लाइस। और फिर हम पनीर डाल ले रहे हैं और उसके ऊपर हम एक चीज़ डाल लेंगे। तो इस तरह से चीज़ डाल लिए हैं और हमारा बर्गर बनकर तैयार हो रहा है। और ऊपर से हम एक और टिक्की बना के ऊपर से हम इसे कवर कर देंगे ताकि हमारा आलू टिक्की बर्गर एकदम परफेक्ट तरीके से बनकर तैयार हो। तो इस तरह से कटोरी जैसे बना के ऊपर से हम इसे कवर कर देते हैं। एकदम परफेक्ट तरीके से बनकर तैयार होता है। अगर आप इसे अपने बच्चों को बना के खिलाएँगे तो बहुत ही बहुत ही पसंद करेंगे बच्चे खाने में और फटाफट से बनकर तैयार हो जाता है। 10 से 15 मिनट में ये बनकर तैयार हो जाता है बर्गर। अगर आपके घर में मेहमान आए तो इसे फटाफट से आलू रहता ही है घर में, तो आप इजीली आलू बर्गर बना सकते हैं। आप पनीर स्किप भी कर सकते हैं। आप चाहे तो टमाटर, खीरा और प्याज डालकर भी बना सकते हैं। सिर्फ़ आलू से भी ये बनकर तैयार होता है। तो देखिए कितने परफेक्ट तरीके से बनकर तैयार हुआ है। कोई दिक्कत नहीं आती इसे बनाने में। घर में ब्रेड और आलू हो तो फटाफट से बनकर तैयार हो जाता है। अब हम इसका स्लरी एक तैयार करेंगे। तो हम एक बर्तन में दो चम्मच मैदा लिए हैं और हम इसमें थोड़ा सा नमक डाले हैं। आधी चम्मच से थोड़ा सा कम डाले हैं। स्वाद अनुसार आप नमक डालिए और फिर हम थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका एक पतला सा घोल तैयार करेंगे। इससे हमारा बर्गर एकदम क्रिस्पी और बढ़िया बनकर तैयार होगा। तो इस तरह से हम एक स्लरी बना लिए हैं और अच्छे से इसको हम घोल को तैयार कर लिए हैं ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे। तो अच्छे से फेंटते हुए इसका घोल हम पतला सा तैयार कर लिए हैं और साथ में ले लिए हैं एक चम्मच मैं सफ़ेद तिल ले ली हूँ। तो बर्गर में तिल रहता है तो बर्गर हम बना रहे हैं तो तिल ज़रूर यूज़ करेंगे और फ़ायदेमंद भी होता है। अगर है तो आप ज़रूर लगाइए और नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। तो इस तरह से हम एक एक बर्गर को उठाएँगे और घोल में अच्छे से इसको डीप कर लेंगे। तो चारों तरफ़ इसको घुमाते हुए अच्छे से हम इसको डीप कर लेंगे और फिर हम इस पर डालेंगे सफ़ेद तिल। तो पहले हम एक एक बर्गर को डीप करेंगे घोल के साथ में और फिर हम इस पर सफ़ेद तिल डालेंगे। बहुत ही परफेक्ट तरीके से ये बर्गर बनकर तैयार होता है, कोई दिक्कत नहीं आती है और बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार होता है। और ध्यान रहे, जब भी आप आलू स्मैश करें तो उसमें आप ब्रेड क्रम्स अपने अनुसार कम ज़्यादा रखिए। अगर आलू आपको गीला गीला लगे तो हम जितना बताए हैं उसे एक दो चम्मच और आप बढ़ा सकते हैं या फिर एक दो चम्मच कम कर सकते हैं। और इस तरह से हम अच्छे से घोल में बर्गर को कोटिंग कर लिए हैं और ऊपर से हम इसमें डाल दे रहे हैं सफ़ेद तिल। एकदम परफेक्ट तरीके से बर्गर के जैसा हमारा ये आलू टिक्की बर्गर बन गया है। देखिए कितने सुंदर दिखने में भी लगता है और खाने में तो उतना ही टेस्टी ये लगता है। अब हम इसे फटाफट से फ्राई कर लेंगे। तो एक कढ़ाई में हम तेल डाल दिए हैं। तो तेल हमारा गर्म हो चुका है तो हम इसमें दो दो बर्गर डाल के इसे फ्राई करेंगे। हम सरसों तेल में इसे फ्राई कर रहे हैं। आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं इसे फ्राई करने के लिए। तो इसे डालने के बाद जस्ट नहीं चलाना है, एक मिनट छोड़ देंगे। जब पक जाएगा अच्छे तरीके से एक मिनट, फिर हम इसको पलटेंगे और फिर हम इसे अलटते पलटते एकदम गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे और एकदम क्रिस्पी करारा हमारा ये आलू टिक्की बर्गर बनकर तैयार हो चुका है। तो मैं इसे एकदम गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है तो मैं इसे तेल को ड्रेन करते हुए कढ़ाई से निकाल लूँगी। ये देखिए कितने परफेक्ट तरीके से हमारा बर्गर बनकर तैयार हो चुका है। तो इस तरह से मैं दो दो करके दो बार में फ्राई कर रही हूँ। तो मैं दो फ्राई कर ली हूँ और दो में बर्गर है उसे भी फ्राई कर ले रही हूँ तेल में डालकर। तो इसे हाई फ्लेम पर ही मैं डालकर अच्छे से फ्राई कर रही हूँ। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना प्लीज़ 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 नहीं भूलिएगा। और इस तरह से अपने घर में आलू टिक्की बर्गर बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपका आलू टिक्की बर्गर कैसा बना। तो मैं इसे एकदम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर ली हूँ और इसे भी मैं निकाल ले रही हूँ और चारों बर्गर हमारा बनकर एकदम से रेडी हो गया है।
एकदम से क्रिस्पी बर्गर हमारा तैयार हो गया है। तो अब हम इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। ये देखिए कितने परफेक्ट तरीके से हमारा आलू बर्गर बनकर तैयार हो चुका है। तो ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है, एकदम परफेक्ट तरीके से फ्राई होके तेल से निकला है और खाने में एकदम मज़ेदार ये रेसिपी लगता है। आप इसे ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। देखिए कितने अच्छे से हमारा ये बर्गर क्रिस्पी करारा बनकर तैयार हुआ है। ऊपर से सफ़ेद तिल दिख रहा है, एकदम बर्गर हमारा परफेक्ट तरीके से बन चुका है। अब हम इसे सर्व करेंगे, लेकिन सर्व करने से पहले मैं आपको इसको एक बार कट करके दिखा रही हूँ। ये देखिए कितने परफेक्ट तरीके दिख रहा है हमारा बर्गर। अंदर एकदम चीज़ पनीर और सब्ज़ी भरा पड़ा है और मज़ेदार भी बनकर ये तैयार हो चुका है। तो फटाफट से इसको सर्विंग प्लेट में लगाएँगे। आप चाहे तो इसे कट करके भी खा सकते हैं या फिर इस तरह से भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। तो मैं इसे टमाटो केचप के साथ सर्व कर रही हूँ। आप इसे तीखी चटनी के साथ भी खा सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने बच्चों को बना के ज़रूर खिलाइएगा और मैं मिलूँगी आपको एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।